सब्सक्राइब कीजे स्मार्टफॉन की चैनल को और बेल आइकोन को दबाईए सबसे पहले लेटिस्ट वीडियो देखने के लिए हलो दोस्तो स्मार्टफॉन की चैनल में मैं आपका करता हूँ दोस्तो सुवागत दोस्तों यदि आपका corporation bank में account है और आप यदि KYC कराना चाहते हैं तो ये corporation bank का KYC form भरना होगा तो अभी की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि कैसे आप इस KYC form को भर सकते हैं वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपको आई वीडियो पसंद तो लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को और अभी तक आपने subscribe नहीं किया है smartphone की channel को तो please subscribe कर देना smartphone की channel को स्ताती घंटे को भी दबा देना आने वाली हर latest video की जानकारी के लिए तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं इसके बाद आप नीचे आएंगे यहां आप लिखा हुआ पर सकते है personal detail यहां आप लिखा हुआ पर सकते है name आपके name में जो first name आता है वो यहां आपको लिख देना है आपके name में जो last name आता है वो यहां आपको लिख देना होगा इसके बाद आप नीचे आएंगे यहां आप लिखा हुआ पर सकते है father name यहां जो है आपको अपने father का name लिख देना है इसके बाद आप नीचे आएंगे यहां आप लिखा हुआ पर सकते है mother name यहां जो है आपको अपना ही mother का mother name लिख देना है इसके बाद आप नीच आएंगे यहां आप लिखा हुआ पर सकते date of birth यहां जो है आपको अपनी date of birth लिख देनी है इसके बाद आप नीच आएंगे यहां आप लिखा हुआ पर सकते zander यदि आप male है तो male पे tick कीजिए, यदि आप female है तो female पे tick कीजिए Marital status यदि आप married है तो married पे tick करेंगे Unmarried है तो unmarried पे tick कीजिएगा Citizenship यहाँ जो है आपको Indian पे tick कर देना है Residential status यहाँ आपको Resident Individual पे tick कर देना है Occupation type आपको जो भी Occupation आता है आपको उस occupation पे ticker देना होगा और यहां जो है आपको अपनी photo लगा लेनी होगी इसके बाद आपको नीचे आ जाना है यहां आप लिखा हुआ पड़ सकते हैं proof of identity यहां जो है आपको अपना identity का proof देनी के जुर्द है आपके पास इनमें से जो भी document है उस document पे ticker उस document के सामें उस document का document number लिखना होगा मान लीजी यहां आपके पास pan card है तो यहां आपको pan card पे ticker यहां जो है आपको अपने pan card का pan number लिखना होगा यहां आपके पास अधार card है तो यहां आपको अधार card का अधार number लिख देना होगा इसके बाद आप नीचे आएंगे यहाँ आप लिखा हुआ पर सकते है proof of address address type आपका इन में से address type जो भी आता है आपको उस पर tick कर देना है इसके बाद आप नीचे आएंगे यहाँ आप लिखा हुआ पर सकते है proof of address आप यहाँ पर जो address लिखेंगे आपको यहाँ प्रूफ देनी की ज़रत है तो प्रूफ में यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट है जो भी आपका जो भी प्रूफ इन डॉक्यूमेंट में आता है उस डॉक्यूमेंट पर आपको टिक कर देना होगा डॉक्यूमेंट पर टिक कर देने के बाद यहां जो है आपको अपना address लिख देना है यहां जो है आपको अपना city लिख देना होगा यहां जो है आपको अपना pin code लिख देना है यहां state code लिख देना होगा अपना और यहां जो है country code में I और N लिख देना है इसके बाद आप इस forum को पीछा करना है कि अपने जो पीछे एड्रस लिखा है वही हम यहाँ पर भी होगा अपना सटेंल लिख देना हैं यहाँ आपको कंटर् When wr 6 कोट में आपको अपना अपना पेंड जाह सबस्छा पना 911 लिख लखा हर इसके बाद आप यहाँ लिख लिखा हुआ पड़ सकते है email id यदि आपकी email id है तो यहाँ अपनी email id भी लिख सकते हैं इसके बाद आप नीचे आएंगे इसके बाद आप यहाँ लिखा हुआ पड़ सकते हैं applicant declaration आपको इस declaration को पढ़ लेना है declaration को पढ़ लेने के बाद यहां जो है आपको अपने signature कर देने होंगे यहां जो है आपको अपना place लिख देना है और आप जिस दिन इस forum को bank में जमा कराएंगे उस दिन की date यहां आपको लिख देनी होगी इसके बाद आप नीचे आएंगे यह जो नीचे का portion है यह bank के अधिकारी भरेंगे इसमें आपको कुछ भी नहीं भरना है तो आशाय दोस्तों अभी की वीडियो में मैंने आपको जो भी जानकारी दी है आपको पसंद आयोगी वीडियो आयो पसंद तो like जरूर कीजिएगा दोस्तों के शेयर कीजिएगा इस वीडियो को और अभी तक आपने subscribe नहीं किया है smartphone की चायों को तो please subscribe कर देना smartphone की चायों को साथी घंटे को भी दबा देना आने वाली हर latest वीडियो की जानकारी के लिए तो अभी की वीडियो में इतना ही वीडियो देखने के लिए धन्यवाद